गुड मॉर्निंग सभी को। पिछले क्लास में, पिछले दो क्लास से हम लोग कर रहे हैं। सबसे स्टार्टिंग वाले क्लास में हम लोग सीखे थे फ़ाइल कैसे बनेगा, ठीक है। तो फ़ाइल बनाना हम लोग सीख गए। फिर सेकंड क्लास में हम लोग सीखे जो फ़ाइल आखिर बना कि नहीं बना, तो उसके लिए हम लोग उसको चेक किए। अगर अगर नहीं बनता तो मैसेज देता अनेबल टू क्रिएट फ़ाइल, और अगर बना तो फ़ाइल क्रिएटेड सक्सेसफुली। इसको दो तरीके से हम लोग चेक भी किए थे, एक नोटपैड में भी देखे थे और एक ये थ्रू प्रोग्रामिंग। अब फाइल तो हम बना लिए, अब हम लोग सीखते हैं जो आखिर फाइल में लिखेंगे कैसे, ठीक है। फाइल में लिखेंगे कैसे, तो जैसे मान लीजिए हम ये कंडीशन को चेक किए और फाइल सपोज करिए हमारा बना, तो इसका मतलब अगला काम क्या होगा, हम लोग को लिखना। अब लिखेंगे कैसे, देखिए प्रिंटफ जब लिखते हैं ना तो कंप्यूटर के स्क्रीन पर में प्रिंट होता है, ठीक है। और हमको इस बार कंप्यूटर के स्क्रीन पर में नहीं डालना है, हमको एक फाइल में डालना है जिसका नाम है राज, और उसको खोले हैं हम डब्लू माने राइट के लिए। तो इस बार हम लोग प्रिंटफ नहीं लिख करके थोड़ा सा चेंज करेंगे, यहाँ लिखेंगे एफ प्रिंटफ, ठीक है ना। तो पहले हम लोग लिखते थे प्रिंटफ, लेकिन अब हम लोग लिखेंगे एफ प्रिंटफ। तो प्रिंटफ कंप्यूटर के स्क्रीन पर में प्रिंट करता है और एफ प्रिंटफ फाइल में डालता है। अब सवाल उठता है जो कौन से फाइल में आप डालना चाहते हैं, तो आप तो डालना चाहते हैं राज में, और राज को कनेक्ट किए हैं किससे, पी से, इसलिए हम लोग लिखेंगे पी में डालो, पी कॉमा, ठीक है। और किसको डालना चाहते हैं, सपोज करिए हम कोई स्ट्रिंग को डालना चाहते हैं, वो है मान लीजिए संजीव, संजीव, ठीक है। तो इस तरीके से जब हम करेंगे तो ये जो संजीव जो है ये कंप्यूटर का स्क्रीन पर नहीं दिखेगा, लेकिन ये दिखेगा कहाँ, एक फाइल में। अब वो फाइल किससे कनेक्टेड है, पी से, ठीक है ना। तो ये पी से कनेक्टेड है, तो मतलब संजीव पी के थ्रू कहाँ चला जाएगा, राज में। ये देखिए कंपाइल कर रहे हैं, सक्सेस आ रहा है। तो अभी तो ये नहीं लिखाया होगा क्योंकि अभी हम इसको रन नहीं किए हैं, एक ही बार में कर लेंगे। अब जैसे एफ प्रिंट एफ किया तो डायरेक्ट संजीव चला गया। दूसरा करते हैं क्या, यूज़र से एक नाम लेंगे, ठीक है। यूज़र जो नाम डालेगा उसको हम लोग फाइल में डालेंगे। तो यहाँ पर मैं एक मैसेज डालते हैं प्रिंट एफ, और यहाँ बोल दिए एंटर, एक मैसेज दे देते हैं एंटर your enter your name please, ठीक है। तो यूज़र अपना जो भी नाम डालेगा उसको हम ले लेंगे। तो स्कैन एफ और यहाँ पर मैं हम लोग डाल दिए परसेंट एस और यहाँ कॉमा डाल करके एक वेरिएबल लेंगे। तो एक वेरिएबल हम लोग ले लेते हैं। तो यहाँ पर मैं हम लोग क्या लिखेंगे, कैर एस्ट्रिक क्यू। तो क्यू एक कैरेक्टर पॉइंटर हो गया, तो उसमें हम लोग ले लेंगे। तो ये हो गया क्यू में, ठीक है। ये जनरली इस तरीके से बहुत कम स्टूडेंट करते हैं, क्योंकि उसके दिमाग में ये है जो नाम लेना है तो उसके लिए हमको कैरेक्टर एरे लेना है। ये हमारा कोई मजबूरी नहीं है, हम कैरेक्टर एरे भी ले सकते हैं, हम कैरेक्टर पॉइंटर भी ले सकते हैं। ये देखिए कंपाइल कर रहे हैं तो ये सक्सेस आ रहा है, इसका मतलब ये दोनों तरीका सही है। और जनरल यूज़र जो करता था तो वो वाला भी कर लेंगे, नहीं तो फिर वो लोग बुरा मान जाएगा। तो एक एरे ले लेते हैं, कैरेक्टर एरे, और वो ले लीजिए, सपोज करिए 25 का ले लिए। तो यहाँ पर मैं हम लोग क्या करेंगे, ये भी ले ही लेते हैं, इसको कॉपी किए और इसको यहाँ आकर के पेस्ट कर दिए। तो यहाँ एंटर your name और यहाँ enter your friend's name please, ठीक है। और इसका बाद जो इसको जो स्कैन एफ करेंगे वो हम लोग ले लेंगे कहाँ, आर में, आर बनाए थे, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर मैं हम लोग क्या किए, यहाँ पर मैं हम लोग संजीव एक स्ट्रिंग कांस्टेंट है जिसको कि हम पी में डाले, ठीक है। और उसके बाद यूज़र से हम एक नाम लिए, अब यूज़र जो नाम देगा उसको हम क्यू में रखेंगे, फिर क्यू में जो है उसको हमको कहाँ डालना है, फाइल में डालना है। तो यहाँ लिख देंगे एफ प्रिंट एफ, ठीक है। डालना किसमें है, पी में। किसको डालना है तो हम लोग लिखेंगे क्यू को डालो, ठीक है। ये चला गया। फिर अब आर में भी लिए हैं तो उसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे, सबको समझ में आ रहा होगा। यहाँ एफ प्रिंट एफ डालना किसमें है, पी में। डालना किसको है, आर को, तो यहाँ आर को डाल दिए, हो गया। तो इस तरीके से हम लोग क्या किए, पहले एक स्ट्रिंग को डाले, फिर दूसरा तरीका क्या किए, यूज़र जो स्ट्रिंग दिया उसको डाले कैरेक्टर पॉइंटर के थ्रू। फिर तीसरा तरीका क्या किए, यूज़र जो फ्रेंड का नाम दिया उसको आर के थ्रू डाले। इस बार आर हमारा कैरेक्टर एरे था। और ये सारा चीज़ हो गया। ये देखिए कंपाइल कर रहे हैं तो सक्सेस आ रहा है। रन करेंगे तो क्या होगा, संजीव तो जाएगा ही क्योंकि वो तो स्ट्रिंग कांस्टेंट है, और दो नाम जो जाएगा वो हमको नहीं पता है, वो तो जब रन करेंगे तब पता चलेगा। अब यूज़र क्या देगा, तो हम लोग इसको रन करते हैं तो एंटर योर नेम प्लीज़ कर रहा है। देखिए पहले कह रहा है फ़ाइल क्रिएटेड सक्सेसफुली, क्योंकि फ़ाइल हमारा बन गया। उसके बाद कह रहा है एंटर योर नेम प्लीज़। मान लीजिए संजीव एक डाल दिए तो एक बार राजीव डालते हैं। फिर बोल रहा है enter your friend's name please, तो फ्रेंड्स नेम मान लीजिए हम डाल देते हैं मनीष, मनीष डाले। तो इस तरीके से मेरे फाइल के अंदर में तीन नाम गया, एक डायरेक्ट संजीव, दूसरा कैरेक्टर एरे के थ्रू, कैरेक्टर पॉइंटर के थ्रू, और तीसरा कैरेक्टर एरे के थ्रू। ठीक है, ये देखिए हम रन किए और ये प्रोग्राम हमारा समाप्त हुआ। अब आखिर गया कि नहीं गया ज़रा इसको चेक कर लिया जाए। तो चेक करने का दो तरीका बताए थे। एक तरीका था आप उधर जा कर के डायरेक्ट चेक कर लीजिए सी ड्राइव को खोल के, तो हम सी ड्राइव को खोल करके ही करते हैं डायरेक्ट। ठीक है, तो यहाँ कंप्यूटर को खोले, फिर देखिए सी ड्राइव को खोले, टर्बो सी प्लस प्लस को खोले, डिस्क को खोले, टर्बो सी थ्री को खोले, बिन को खोले, और मेरा फाइल का नाम था राज। यह देखिए राज दिखा रहा है। अब इसको अगर हम डबल क्लिक करेंगे तो हमारा ये फाइल खुल जाएगा। ये देखिए नोटपैड में इसको खोल रहे हैं। ये देखिए संजीव डाले थे, राजीव डाले, उसके बाद फिर मनीष डाले, ये तीनों एक लाइन में आया। तीनों एक लाइन में आया क्योंकि हम लोग स्लैश एन तो डाले नहीं थे, इसीलिए तीनों एक लाइन में गया। तो इस तरीके से हम लोग स्ट्रिंग को डाले फाइल में। ठीक है, अब ये राज हमारा परमानेंटली सेव रहेगा, तो अब कभी भी हम चाहेंगे इसको खोल करके देखेंगे तो हमको दिखेगा। तो इस तरीके से हम लोग क्या किए, एक फ़ाइल बनाए, बना कि नहीं बना उसको चेक कर लिए, चेक करने के बाद हम उसमें डाल दिए जो भी चीज़ डालना था उसको। ठीक है, तो अब हम लोग क्या सीखे, जो किस तरीके से हम लोग फाइल बनाते हैं, उसको चेक कैसे करते हैं, और उसके बाद उस फाइल में स्टोर कैसे करते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में अब हम लोग को सीखना है जो फाइल में तो हम डाल दिए, अब फाइल में अभी हम लोग राइट किए हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग सीखेंगे जो आखिर फाइल से रीड कैसे करेंगे। ये तो नोटपैड में जाके खोल के देख लिए, वो दूसरा तरीका हुआ। How you can see the contents of the file through your own program. अपने से एक प्रोग्राम बनाओ जो कि तुम्हारा टेक्स्ट फाइल जो पहले से बनाए हो उसका कंटेंट्स को पढ़ के कैसे दिखाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसको करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।